वीवर्स जस्ट इमेजिन हम इंसानों ने रहने के लिए अर्थ के जैसा ही एक प्लेनेट ढूंढ लिया हो। लेकिन अब वहाँ कुछ ऐसे क्रिएचर आ गए थे जो अगर हम में से किसी को भी काट लेना तो उन क्रिएचर्स का खतरनाक जहर कुछ ही सेकंड्स में हमारी जान ले लेगा। पर क्या उस अनजान प्लेनेट पर गए हुए इंसान बच भी पाएँगे? इस बात का तो पता लगाना पड़ेगा। कहानी की शुरुआत में हमें दूर कहीं गैलेक्सी की गहराइयों में ओसाइरस नाम का एक प्लेनेट दिखाया जाता है। ताज्जुब की बात ये थी कि इस प्लेनेट का वातावरण सेम टू सेम अर्थ के जैसा था। इसीलिए उस प्लेनेट पर बहुत सारे इंसान आकर अपना एक्सपेरिमेंट करना स्टार्ट कर देते हैं। उन्होंने तो उस प्लेनेट के ऊपर अपना एक कमांड बेस बना लिया था, जिससे कि वो टाइम टाइम पर प्लेनेट पर जाकर कुछ research किया करते थे। अब हमें ओसाइरस प्लेनेट पर ही केन नाम का एक आदमी दिखाया जाता है, जो अपनी बेटी इंडी के साथ कुछ टाइम स्पेंड कर रहा था। केन तो एक बहुत ही एक्सपीरियंस पायलट होता है, पर कुछ सालों पहले एक बहुत ही बड़ी जंग के दौरान केन की वजह से उसके बहुत सारे साथी मारे गए थे, जिसका दुख केन को आज तक है। और इन्हीं सारी चीजों की वजह से वो ओसाइरस प्लेनेट पर एक mission के लिए आया था। प्रॉपर टाइम ना देने की वजह से ही केन की वाइफ ने उसे छोड़ दिया था। इसीलिए इंडी कई सालों बाद ओसाइरस प्लेनेट पर केन से मिलने आई थी। केन तो इंडी को अपने वर्किंग बेस पर लेके जा रहा था। इस पूरी जगह पर तो कुछ कैदियों को रखा गया था जो ओसाइरस प्लेनेट को हैबिचुअल बनाने में मदद करते थे। केन अपनी बेटी के साथ कुछ और मोमेंट शेयर कर पाता, पर तभी केन को खबर मिलती है कि उसे अपने स्पेस स्टेशन में एक mission के लिए आना पड़ेगा। पर इस पूरे mission में लगभग एक हफ्ते का टाइम लग सकता था। इसीलिए केन ने अपनी बेटी इंडी को अपने एक मिलिट्री बेस में नैनी के साथ छोड़ दिया था, जो इंडी का काफी अच्छे से ख्याल रखेगी। पर एक रात सारे अपराधियों ने जेल को तोड़ दिया था, लेकिन सबसे डरा देने वाली बात ये थी कि उस जेल में कैद किए गए खतरनाक क्रिएचर्स भी आजाद हो गए थे। वो सारे क्रिएचर्स इतने हाइब्रिड होते हैं कि वो अपने सामने आने वाले सारे जिंदा चीज को मारते जा रहे थे। अगले दिन केन जब सुबह उठता है तब उसे प्रिजन ब्रेक के बारे में कुछ पता ही नहीं था। केन को अपने सिस्टम से सिर्फ इतनी ही इंफॉर्मेशन मिली थी कि जेल के सिस्टम में कुछ खराबी आ गई है, और अब केन उन इंफॉर्मेशन को एनालाइज करने में लग जाता है। पर उसे जरा भी आइडिया नहीं था कि वो खतरनाक क्रिएचर्स अब आजाद हो गए हैं। अब हमें उस पूरे mission की जनरल दिखाई जाती है, जिससे भी पता चल गया था कि सारे कैदी जेल तोड़कर भाग चुके हैं। दरअसल जनरल की टीम ने उस प्लेनेट पर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए थे और इन्हीं एक्सपेरिमेंट की वजह से वो सारे एलियन क्रिएचर्स क्रिएट हो गए थे। पर अगर ये सारी बातें उनकी गवर्नमेंट को पता चल गई ना, तब उनका प्लान और रेपुटेशन पूरी तरीके से खराब हो जाएगी। इसीलिए अब जनरल उन सारे एलियन क्रिएचर्स को वहीं पर मारना चाहती थी। भले ही ओसाइरस प्लेनेट पर कोई इंसान मौजूद रहे, वो एलियंस को खत्म करने के लिए उन्हें भी नहीं छोड़ेगी। अब तो जनरल अपने बाकी सभी टीम के साथ मिलकर एक प्लान बना रही थी कि कैसे उन्हें एलियंस को खत्म करना है, क्योंकि वो सब अपने साथ एक बहुत ही खतरनाक वायरस लेकर गए हैं और अगर उन्होंने ये वायरस फैलाना स्टार्ट कर दिया तब ब्रह्मांड का कोई भी प्लेनेट सुरक्षित नहीं रहेगा।
इसके बाद जनरल की टीम का एक आदमी केन के पास आकर उसे सारी बातें बता देता है। वो कह रहा था कि जनरल ने अपने गवर्नमेंट को धोखा दिया है। उसने तो बिना किसी परमिशन के उन सारे एलियन क्रिएचर्स को क्रिएट किया था ताकि वो उनका यूज कर सके दूसरे प्लेनेट पर कब्जा करने के लिए। लेकिन अब वो क्रिएचर्स अपनी कैद से आजाद हो चुके हैं, इसीलिए जनरल ने उन्हें खत्म करने के लिए एक बहुत ही खतरनाक न्यूक्लियर बॉम्ब प्लेनेट पर लगा दिया था, जो आने वाले तेईस घंटे के अंदर फटने वाला था। और अगर प्लेनेट पर यह धमाका हुआ तो कोई भी नहीं बचेगा। केन तो अब काफी डर जाता है क्योंकि ओसाइरस प्लेनेट पर अभी भी उसकी बेटी मौजूद थी, इसीलिए केन बिना कुछ सोचे समझे अपने एक फाइटिंग जेट में बैठकर ओसाइरस प्लेनेट की तरफ उड़ने लगता है। पर स्पेस स्टेशन की सिक्योरिटी ने केन को दूर जाते हुए देख लिया था, इसीलिए वो सब केन के फाइटिंग जेट पर हमला करते ही जा रहे थे। लेकिन केन अपनी जेट उड़ाने की स्किल्स का यूज करता है और उन सभी के वार से आसानी से बचता रहता है। केन के पीछे तो मिलिट्री का एक फाइटिंग जेट लग गया था, जो केन के जेट पर लगातार वार करता ही रहता है। पर केन ने तो फाइटिंग जेट में अपना मास्क पहना ही नहीं था, जिससे कि वो जी फोर्स की वजह से बेहोश होने लगता है। लेकिन तभी भी केन ने उस दूसरे फाइटिंग जेट को डिस्ट्रॉय कर दिया था और अब वो भी बिना टाइम वेस्ट किए अपने प्लेन से बाहर निकल जाता है। ओसाइरस प्लेनेट पर आने के बाद वो एक बैन नाम के आदमी से मिलता है। केन तो बैन से रिक्वेस्ट करने लगा था कि वो उसे मिलिट्री बेस तक कैसे भी करके छोड़ दे, लेकिन बैन तो उसकी कोई भी मदद करने के लिए रेडी ही नहीं होता। जब केन ने उसे अपनी बेटी के बारे में बताया तब बैन अचानक से ही उसकी मदद करने के लिए रेडी हो जाता है और अब वो दोनों साथ मिलकर मिलिट्री बेस तक जाने लगे थे। और अब थोड़ा फ्लैशबैक में वो सीन दिखाया जाता है जब कैदी जेल तोड़कर भागे नहीं थे। यहाँ पर ये रिवील हुआ कि बेन भी एक कैदी था जो अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर इस जेल से बाहर निकलने का प्लान बनाता रहता है, क्योंकि उनके साथ इस जेल में बहुत ही बुरा बर्ताव किया जाता था। बेन ने तो इस जगह से बाहर निकलने के लिए एक बहुत ही फुल प्रूफ प्लान बनाया था, जिसमें कि वो पहले लड़ाई करने का नाटक करेगा और फिर सही मौका देखकर कंट्रोल रूम में जाके एक बड़ा सा शॉर्ट सर्किट कर देगा, जिससे कि सारे दरवाजे अपने आप ही खुल जाएंगे और तब वो सब वहां से आसानी से भाग सकते थे। बेन और उसके दोस्त मिलकर तो अपना प्लान एग्जीक्यूट करने लग जाते हैं। वो सब तो एक दूसरे में काफी लड़ाई कर रहे थे। उन सभी में तो एक बहुत ही खतरनाक फाइट चालू हो गई थी। लेकिन अब इस जेल के वार्डन के लोग भी वहां पर आ गए थे, जिन्होंने सारे कैदियों को पकड़कर एक आइसोलेशन चैम्बर में डाल दिया था और वो चैम्बर तो हमेशा घूमता ही रहता था। जब वार्डन को पता चलता है कि ये सारा काम बेन और उसके दोस्तों ने ही किया है, तब वो उन्हें उस जगह पर डाल देता है जहाँ पर वो खतरनाक क्रिएचर्स मौजूद थे। पर तब तक बेन के एक दोस्त ने वहाँ पर शॉर्ट सर्किट कर दिया होता है, जिससे कि उस जेल के सारे दरवाजे खुल गए थे और अब बेन भी आइसोलेशन चैम्बर से दूर हो जाता है। लेकिन बेन के एक दोस्त को उन क्रिएचर्स ने मार दिया था। बेन अपने बाकी साथियों के साथ जब मिलता है तब उन्हें पता चला कि उन सारे खतरनाक क्रिएचर्स का भी दरवाजा खुल गया है और अब वो सब एलियन क्रिएचर्स बाहर निकलकर सारे कैदियों को मारते जा रहे थे।
लेकिन अब सही टाइम पर बेन और उसके दोस्त जेल से बाहर निकल जाते हैं, यानी कि जेल तोड़ने का पूरा क्रेडिट बेन और उसके दोस्तों को जाता है। और अब वो खतरनाक क्रिएचर्स भी उन्हीं की वजह से आजाद हो गए थे। अब यहाँ पर सीन प्रेजेंट टाइम पर आ गया था जब केन और बेन अपने रास्ते में आगे बढ़ते जाते हैं, लेकिन अब सिर्फ उस बॉम्ब को फटने के लिए 19 घंटे बाकी थे और इतने टाइम में तो वो सब चलते हुए अपने मिलिट्री बेस तक पहुंच ही नहीं पाएंगे। इसीलिए वो दोनों गाड़ी बोरो करने के लिए एक कपल के पास आते हैं जिनका नाम विल और जेन होता है। स्टार्टिंग में तो वो केन को गाड़ी नहीं देते, लेकिन जब केन ने उन्हें बहुत सारे पैसे देने का वादा किया तब वो आसानी से मान गए थे। बेन और केन को कुछ हथियारों की भी जरूरत थी, इसीलिए बिल उन दोनों को एक डीलर से मिलवाता है। केन ने तो हथियारों के बदले उस डीलर को बहुत सारे पैसे भी दिए थे और अब केन और बेन बहुत सारे हथियार लेकर वहाँ से निकल गए थे। वो डीलर तो अपने आदमियों के साथ बहुत ही ज्यादा खुश होता रहता है क्योंकि उन्हें अपने हथियारों के बदले काफी पैसे मिल गए थे। लेकिन जब वो डीलर अपने आदमियों के साथ जश्न मना रहा था तभी वहाँ पर बहुत सारे एलियन क्रिएचर्स का ग्रुप आ गया था, जिन्होंने देखते देखते उन सारे लोगों को घेर लिया होता है। और अब तो उस डीलर और उसके लोगों के पास हथियार भी नहीं थे क्योंकि वो सारे वेपन्स तो उन्होंने केन को बेच दिए थे। और अब उन एलियन क्रिएचर्स ने उन लोगों पर हमला करना स्टार्ट भी कर दिया था, जो देखते ही देखते उन्हें कच्चा चबा जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ केन और बेन काफी ट्रेवल करने के बाद मिलिट्री बेस पहुंच गए थे, लेकिन वो जगह तो एकदम से तबाह हो चुकी थी क्योंकि वहां पर भी वो एलियन क्रिएचर्स मौजूद थे जो सारे लोगों को अपने वायरस की मदद से मारते जा रहे थे। सच में अब मिलिट्री के सभी सोल्जर्स में से कोई बचा ही नहीं था, लेकिन केन की बेटी इंडी एकदम सही सलामत होती है क्योंकि वो एक अलमारी में छुप गई थी। सच में केन भी अपनी बेटी को देखकर बहुत ही ज्यादा खुश होता है। अब बेन और केन इंडी को लेकर वहां से बाहर निकलने लग जाते हैं। विली और जेन पर भी लगातार हमला होते ही जा रहा था और अब उन क्रिएचर से लड़ाई करते करते विली मारा जाता है। जेन तो विली के मरने की वजह से बहुत ज्यादा रो रही थी क्योंकि विली के सिवा उसका पहचान का दुनिया में कोई था ही नहीं। वहीं केन और बेन इंडी को लेकर अपनी एक मिलिट्री वैन के ऊपर कूद जाते हैं और अब जेन उस गाड़ी को चलाकर आगे बढ़ गई थी। वो सब तो मिलिट्री बेस से होते हुए एक सेफ जगह पर निकल जाते हैं। गाड़ी के अंदर तो केन अपनी बेटी इंडी से माफी मांग रहा था क्योंकि अगर केन इंडी को यहाँ पर ना लाता तब ये सारी चीजें होती ही नहीं। लेकिन इंडी तो काफी समझदार निकलती है। उसने पहले सिचुएशन को अच्छे से समझा और फिर अपने फादर केन को माफ कर दिया था। पर अब बहुत ही कम टाइम बाकी था उस न्यूक्लियर बॉम्ब को डिस्ट्रॉय होने के लिए। जब केन और बाकी सब अपने रास्ते में आगे बढ़ते रहते हैं तभी स्पेस स्टेशन में से एक फाइटिंग जेट उनका पीछा कर रहा होता है और अब उस फाइटिंग जेट ने बिना टाइम वेस्ट किए केन की गाड़ी पर हमला करना स्टार्ट भी कर दिया था। बहुत ज्यादा फायरिंग करने के बाद वो वहां से चले जाते हैं। उस हमले में तो ऐसा लग रहा था कि सारे लोग मर चुके हैं, लेकिन वहां पर सिर्फ बेन और इंडी ही जिंदा थे। पर दुख की बात ये थी कि इंडी का फादर केन अब मर चुका था।
इसीलिए अब बेन इंडी को उठाकर एक सेफ़ जगह पर लेकर जाने लगता है। इंडी तो अपने फादर के लिए बहुत ही ज़्यादा रोते जा रही थी, लेकिन अब इसका कुछ फ़ायदा नहीं था। बेन जब इंडी को लेकर एक ऐसी गुफा में पहुँचता है, जहाँ पर मिलिट्री का छोटा सा बंकर हुआ करता था, पर उस जगह पर भी बहुत सारे एलियन क्रिएचर्स मौजूद होते हैं, जिन्होंने मिलकर केन और इंडी पर हमला करना स्टार्ट कर दिया था। वो दोनों कैसे भी करके बंकर की तरफ़ भागते रहते हैं, पर अब गलती से बेन को उन क्रिएचर्स का डंक लग जाता है, जिससे कि बेन इन्फेक्टेड हो गया था। पर वो दोनों कैसे भी करके बंकर के अंदर चले जाते हैं। बेन की हालत तो अब काफ़ी ज़्यादा खराब होने लगी थी। उसे इस सीक्रेट एक्सपेरिमेंट के बारे में पता था कि अगर वो एलियन क्रिएचर्स किसी को भी अपना डंक मार देंगे, तब वो आदमी भी उन्हीं एलियन क्रिएचर्स में बदल जाएगा। इसीलिए अब बेन इंडी को उसे मारने के लिए कहता है, क्योंकि अगर बेन उन्हीं क्रिएचर्स में कन्वर्ट हो गया, तब वो इंडी को भी मार देगा। लेकिन इंडी कुछ भी हो जाए, बेन को मारती नहीं। वो तो बेन को मोटिवेट कर रही थी कि इन सारी चीज़ों के आगे का सोचने के लिए। वो दोनों तो उस न्यूक्लियर धमाके से बच जाते हैं। तभी बेन को उसके पास्ट का एक विजन आता है, जब वो अर्थ पर हॉस्पिटल में काम किया करता था। एक दिन तो उसकी बेटी को किसी ने कार से ठोकर मार दी थी और अब बेन की इकलौती बेटी मर चुकी थी। बेन ने तो गुस्से में आकर उस ड्राइवर को भी खत्म कर दिया था। इसीलिए पुलिस वालों ने बेन को मर्डर केस में जेल के अंदर डाल दिया होता है। अब कुछ दिन बीत जाने के बाद स्पेस स्टेशन के कुछ लोग वहाँ पर आकर चेक करते हैं, क्योंकि उन्हें लगातार मदद के लिए एक सिग्नल मिल रहा था। लेकिन जब वो वहाँ की जांच पड़ताल कर ही रहे होते हैं, तभी उन्हें सामने एक लड़की दिखाई देती है, जो और कोई नहीं, बल्कि इंडी थी। पर तभी एक एलियन क्रिएचर ने उन लोगों पर हमला कर दिया था। देखते ही देखते वो दोनों को ही खत्म कर देता है। और अब इंडी एक स्पेसशिप में बैठ गई थी, जिसमें कि वो पायलट्स को धमकी देती है कि वो उसे भी अपने साथ लेकर चले। दरअसल ये स्पेसशिप वापस अर्थ पर जा रही थी और अब इंडी के साथ तो वो एलियन क्रिएचर भी आ गया था, पर वो क्रिएचर तो इंडी को कुछ भी नुकसान पहुंचा ही नहीं रहा होता है। इंडी तो उससे इशारों में कुछ बातें कर रही थी और तब जाकर ये रिवील हुआ कि वो एलियन क्रिएचर और कोई नहीं, बल्कि बेन होता है, जो पूरी तरीके से क्रिएचर में कन्वर्ट हो चुका था। लेकिन अभी भी उसकी कॉन्शियसनेस उसके पास होती है और अब इंडी और बेन मिलकर अर्थ की तरफ़ निकल पड़े थे। इसी के साथ हमारी ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता दो। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि इससे मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज ढूंढ कर लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी या।